नमस्कार, राजस्थान में बेमौसम बरसात और पश्चिमी विक्षोभ के असर से और कहीं कहीं ओलावृष्टि और भारी तूफान आने की वजह से फसलों में काफ़ी खराबा हुआ है। इसको लेकर किसानों में काफ़ी आक्रोश है और किसानों की ईसब सहित अन्य कई फसलें बर्बाद हो गई हैं। ओलावृष्टि और बेमौसम जो बरसात हुई उससे किसानों की पकी हुई फसलें, ईसब की फसलें अभी पक चुकी थी, उसके साथ ही साथ अन्य फसलों की कटाई भी शुरू हो गई थी, वो फसलें भी काफ़ी है जो ख़राब हुई है। इसको देखते हुए जो ज़िले के राजस्थान के किसान हैं वो जिला मुख्यालयों पर आज धरना भी देने वाले हैं। आपको बता दें, इस बारिश से पश्चिमी राजस्थान में ज़्यादा नुकसान हुआ है। ये सीजन का तीसरा जो विक्षोभ है वो बताया जा रहा है और तेज़ आंधी के बाद में बरसात हुई और बरसात के बाद में ओले और आकाशीय बिजली भी गिरी, उससे राजस्थान के बाड़मेर ज़िले में एक सासा और भतीजी की मौत भी हो गई है। दोस्तों, आपको बता दें, जीरे और इसबगोल में लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट का जो नुकसान हो गया है और काफ़ी अन्य फसलें बरसात के बाद में जो ख़राब हुई हैं। सीजन का यह तीसरा पश्चिमी विक्षोभ था जो बहुत ज़्यादा एक्टिव था, यानी काफ़ी तेज़ी से जो आंधी और तूफान उसके बाद में ओले गिरे, इसका जमाव बिंदु है जो ऊंचाई कम हो गई थी और उस कारण तापमान भी कम हो गया था और ओले गिरे, इससे काफ़ी फसलों का है जो नुकसान हुआ है। और बरसात और ओलावृष्टि से जो रबी की फसलें थी वो ज़्यादातर तबाह हो गई। जो ज़्यादा नुकसान है वो जीरा और इसबगोल को हुआ, उसके साथ ही साथ अन्य कटी हुई फसलें भी किसानों के खेतों में सड़ गई हैं। जगह जगह पर किसान फसलों की बचाव करने के लिए तिरपाल से कटी हुई फसलों को ढकते हुए नजर आए, लेकिन ज़्यादा ओलावृष्टि और खेतों को ढकना भी मुमकिन नहीं था। इस इससे काफ़ी फसलें हैं जो खराब हो गई। बेमौसम हुई बरसात के साथ आकाशीय बिजली आफत बन गई। बाड़मेर जिले के अलग अलग जगह पर हुई दो घटनाओं में तीन लोगों की मौत भी हो गई। सिणधरी क्षेत्र में आकाशीय बिजली गिरने से एक काका और भतीजी की मौत हो गई, जबकि सदर थाना क्षेत्र के शवा गांव में एक बुजुर्ग की मौत हो गई। सिणधरी थाना प्रभारी सुरेंद्र कुमार ने बताया कि शनिवार शाम करीब छः बजे महादेव नगर अरण्याली में आकाशीय बिजली गिरने से घर बैठे खैराजराम बाईस पुत्र भंवराराम कुमारी हक्का पाँच पुत्री गजाराम की मौत हो गई। मृतक सगे काका भतीजी हैं, दोनों घर पर काम कर रहे थे। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और दोनों को सिणधरी अस्पताल पहुंचाया गया। बिजली गिरने पर दोनों गंभीर झुलस गए थे। चिकित्सकों ने मृत घोषित किया। पुलिस ने दोनों का मेडिकल बोर्ड से पोस्टमार्टम करवाकर शव को परिजनों को सौंप दिया है। इसी के साथ साथ बाड़मेर जिले और संपूर्ण पश्चिमी राजस्थान में इस बारिश और ओलावृष्टि से काफ़ी नुकसान हुआ है। हम इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहते हैं कि किसानों के जितना फसलों का नुकसान हुआ है, फसल नुकसान को लेकर जो बीमा कंपनियों को आप बहत्तर घंटे के अंदर यानी कि 72 घंटे के अंदर अवगत करा सकते हो तो उससे आपका फसल नुकसान का पूरा का पूरा क्लेम मिल सकता है। ये आपको कैसे करना है, इसके लिए आप क्रॉप इंश्योरेंस ऐप का इस्तेमाल कर सकते हो या फिर टोल फ्री नंबर है जो जिले वाइज जारी किए गए वो टोल फ्री नंबर हम यहाँ स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। आप उस टोल फ्री नंबर पर फ़ोन लगाकर भी अपने फसल जो नुकसान हुआ है, ख़राब हुआ है, उसकी जानकारी बहत्तर घंटे के अंदर दे सकते हैं, जिससे आपका पूरा बीमा क्लेम है जो मिल जाएगा। इस खबर को अपने सभी किसान भाइयों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी अपनी फसल खराबी को लेकर जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई मिलने में मदद मिल सके। नमस्कार, मैं पृथ्वीराज दबंग आवाज़, जोधपुर।